हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग lithium bromide vapour absorption refrigeration system के बारे में जानेंगे कि lithium bromide vapour absorption refrigeration system किस तरह से काम करता है और ये किस तरह से simple vapour Absorption system से अलग है। ठीक है, simple vapour Absorption system से किस तरह से अलग है उसके बारे में जानेंगे। देखिए, जो इसमें हम लोग लिथियम ब्रोमाइड, जिसको हम लोग Li-Br भी बोलते हैं, ठीक है, Li-Br vapour absorption cycle भी बोलते हैं, Li-Br lithium bromium, lithium bromium, इसमें जो होता क्या है कि इसमें हम लोग वाटर को रेफ्रिजरेंट के रूप में मानते हैं। किसको? वाटर को। वाटर को रेफ्रिजरेंट के रूप में मानेंगे। अगर वाटर मेरा रेफ्रिजरेंट है, इसका मतलब क्या है कि इस साइकिल में जो रोटेट होगा, ये इस पूरा साइकिल में ये क्या होगा, वाटर होगा। ठीक है, इस पूरा साइकिल में वाटर होगा। और इसमें जो Li-Br, जो लिथियम ब्रोमाइड बोला गया, उसको एब्जॉर्बेंट के रूप में माना गया। क्या माना गया? एब्जॉर्बेंट के रूप में। मतलब Li-Br यहाँ पे एब्जॉर्बेंट का काम करेगा, Li-Br absorbent का काम करेगा, जो सिर्फ यहाँ पे रहेगा और यहाँ से वो इस साइकिल में वाटर के साथ मिल करके इस साइकिल में रोटेट करेगा Li-Br। तो समझ में आ गया कि सबसे मेन डिफरेंस कहाँ पे है। जो lithium bromide vapour absorption system है और जो हम लोग का simple vapour Absorption system था, उसमें हम लोग एमोनिया को यूज़ किए थे। Simple vapour Absorption system में एमोनिया को यूज़ किए थे, NH3 को, जो इस पूरा साइकिल में घूमता था। और यहाँ पे ये पूरा साइकिल में कौन सा क्या घूमेगा, इसमें पूरा वाटर घूमेगा और इस साइकिल में हम लोग का लिथियम ब्रोमाइड घूमेगा। इस बड़ा वाला साइकिल में ये, ये अपना वाटर घूमेगा, वाटर, और ये वाला साइकिल में जो एब्जॉर्ब, एब्जॉर्बेंट वाला, एब्जॉर्बर वाला जो साइकिल है, इसमें हम लोग का क्या घूमेगा, Li-Br और वाटर का सॉल्यूशन। ठीक है, तो हम लोग शुरू से देखते हैं कि किस तरह से हम लोग का होता है। सबसे पहले इवोपरेटर में आते हैं। इवोपरेटर क्या है, एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पे हम लोग को ठंडा रखना है जिस चीज़ को, तो ये हम लोग का यहाँ पे है। अब मैंने क्या बोला कि इस साइकिल में क्या घूम रहा है, हम लोग का वाटर घूम रहा है। तो इवोपरेटर में आएगा क्या, यहाँ पे, यहाँ पे क्या आएगा, एक्सपेंशन वाल्व से हम लोग को क्या मिलता है, लो प्रेशर और low temperature, low pressure low temperature liquid refrigerant मिलेगा। मतलब हम लोग को वाटर मिलेगा यहाँ पे जो काफ़ी ठंडा होगा, एकदम चिल्ड वाटर मिलेगा जब हम लोग को एक्सपेंशन वाल्व से जाएगा। और उसका प्रेशर भी काफ़ी कम हो जाएगा क्योंकि एक्सपेंशन वाल्व में प्रेशर डिक्रीज हो जाता है। तो low temperature low pressure water refrigerant यहाँ पे मिलेगा हम लोग को, वाटर रेफ्रिजरेंट मिलेगा जो इवोपरेटर से पास होगा। उसका हीट एक्सेप्टिंग प्रॉपर्टी बढ़ जाएगा, इवोपरेटर से काफ़ी हीट को एक्सेप्ट करेगा और वो वेपर कन्वर्ट हो जाएगा। वेपर में बनने के बाद उसको हम लोग एब्जॉर्बर में डाल देंगे। एब्जॉर्बर में क्या है, लिथियम ब्रोमाइड है। लिथियम ब्रोमाइड वाटर वेपर के साथ सोलूबल हो जाएगा, घुल मिल जाएगा। और उसके बाद उसको हम लोग पंप के थ्रू जनरेटर में लेकर के आएंगे। कहाँ लेकर के आएंगे, जनरेटर में। जैसे ही वो जनरेटर में आया, हम लोग यहाँ पे हीट अप्लाई करते हैं जनरेटर में। वो हीट अप्लाई आप तो आप किसी भी तरीके से दे सकते हैं।
है ना। कोई भी सोर्स ऑफ एनर्जी से आप जनरेटर में हीट अप्लाई कर सकते हैं। हीट जैसे ही जनरेटर को आपने दिया वो क्या होगा, वाटर वेपर को भे, वा, सॉरी, वाटर को क्या करेगा, वेपर बना देगा, वाटर को वेपर कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। और जो यहाँ आइडियल का बात मैं कर रहा हूँ तो वाटर वेपर बन जाएगा और जो लिथियम ब्रोमाइड और कुछ वाटर जो बचेगा वो यहाँ पे बचेगा, कुछ वाटर और लिथियम ब्रोमाइड का सॉल्यूशन यहाँ पे बचेगा, जिसको हम लोग फिर वापस से वाल्व के थ्रू एब्जॉर्बर में ले आएंगे। तो लिथियम ब्रोमाइड यहीं पे रोटेट करता रह जाएगा और जो वाटर वेपर बचा उसको हम लोग अब यहाँ से क्या मिलेगा हम लोग को, यहाँ पे क्या मिलेगा, हाई प्रेशर, जनरेटर से जो निकलेगा वो high pressure high temperature vapour मिलेगा हम लोग को, high temperature high pressure vapour मिलेगा। Okay, high temperature high pressure vapour. अब उस वेपर को कन्वर्ट करेगा वो लिक्विड में। कंडेंसर का काम क्या है कि फेज को चेंज कराना, वेपर कन्वर्ट इनटू लिक्विड। तो यहाँ पे high temperature, high temperature high pressure liquid refrigerant मिलेगा। यहाँ पे क्या मिल रहा था, वेपर मिल रहा था, यहाँ पे लिक्विड रेफ्रिजरेंट मिलेगा, ठीक है, लिक्विड रेफ्रिजरेंट। फिर उसको रिजर्व रिसीवर में हम लोग स्टोर करेंगे, फिर उसको एक्सपेंशन बल्ब के थ्रू लेकर के आएंगे, तब जा कर के वो liquid refrigerant with low temperature and low pressure, यहाँ पे प्रेशर और टेम्परेचर दोनों डिक्रीज हो जाएगा एक्सपेंशन बल्ब में। फिर यहाँ पे लो टेम्परेचर और लो प्रेशर लिक्विड रेफ्रिजरेंट आएगा, फिर उसको इवैपोरेटर में डालेंगे तो हीट एक्सेप्टिंग प्रॉपर्टी बढ़ चुका था, तो हीट यहाँ से लेकर के फिर अगेन ये साइकिल में रोटेट हो जाएगा। तो आपको पूरी तरह से लिथियम ब्रोमाइड सिस्टम आपको समझ में आ गया कि लिथियम ब्रोमाइड किस तरह से काम करता है और lithium bromide simple vapour absorption system से किस तरह से अलग है। तो आप चाहें तो आप इसको, जो भी मैं समझाया हूँ उसको आप खुद से अपना लैंग्वेज में लिख सकते हैं, और नहीं तो मैं यहाँ पे पूरी तरह से आपको स्टेप वाइज लिख दिया हूँ कि किसके बाद क्या मैंने बोला है, ठीक है। तो आप इस, मैं इसको एक बार समझाता हूँ कि in lithium bromide vapour absorption refrigeration system में क्या होता है कि water is used as refrigerant, water को हम लोग रेफ्रिजरेंट के रूप में यूज़ करेंगे, while lithium bromide L I B R is used as absorbent. Lithium bromide को हम लोग क्या यूज़ करेंगे, एब्जॉर्बेंट के रूप में। समझ में आ गया, वो एब्जॉर्बेंट साइकिल में होगा। उसके बाद in the absorber the lithium bromide absorbs the water refrigerant. जो एब्जॉर्बर में क्या होगा, लिथियम ब्रोमाइड वाटर रेफ्रिजरेंट को एक्सेप्ट करेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा और वो एक सॉल्यूशन क्रिएट कर देगा, वाटर और लिथियम ब्रोमाइड का एक सॉल्यूशन बन जाएगा। उसके बाद and pump water, pump water and lithium bromide solution, water और लिथियम ब्रोमाइड का सॉल्यूशन को वापस से वो क्या करेगा, जनरेटर में भेज देगा। किसके थ्रू, पंप के हेल्प से, और जहाँ पे उसको गर्म कर दिया जाएगा, वेयर इट इज हीटेड, जहाँ पे वो गर्म होगा। उसके बाद in generator lithium bromide and water solution is heated, generator में लिथियम ब्रोमाइड और वाटर सॉल्यूशन को गर्म किया जाएगा, and water is converted into vapour, और वाटर को हम लोग कन्वर्ट करेंगे किसमें, वेपर में। जैसे ही वाटर वेपर में कन्वर्ट होगा तो वो high pressure and high temperature vapour मिलेगा हम लोग को, high pressure and high temperature vapour मिलेगा। उसके बाद हम लोग after that it passes through condenser से पास कराएंगे, when it again convert, again ठीक है, again convert into liquid, again वहाँ कंडेंसर में वो लिक्विड में कन्वर्ट होगा और high pressure and high temperature liquid मिलेगा। कंडेंसर के बाद वो high temperature and high pressure liquid मिलेगा। After this it passes through expansion valve where it convert into low pressure. उसके बाद एक्सपेंशन वाल्व में वो कन्वर्ट होगा लो प्रेशर में एंड लो टेम्परेचर में कन्वर्ट होगा, ठीक है। And its heat accepting capacity is increase, और उसका हीट एक्सेप्टिंग कैपेसिटी भी बढ़ जाएगा। कब? जब वो एक्सपेंशन वाल्व से पास होगा तब। तब वो फाइनली कहाँ से जाएगा? इवोपरेटर में जाएगा and accept heat and convert into vapour and pass to absorber. अब जब वह ही यहाँ पे पास होगा इवोपरेटर में तो हीट लेगा और जो सिस्टम है उसको ठंडा करना था तो ठंडा कर लेगा और वापस से ये एब्जॉर्बर में चला जाएगा। ओके, तो ये पूरा प्रोसेस था जो मैंने समझाया है आपको। होप आपको समझ आया होगा, पूरा थ्योरी पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही। Thanks for the listening as always. God bless you all. Stay at home, keep learning. Thank you.